Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं अपनी इस वीडियो में आइस क्यूब के अमेजिंग बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट यूजफुल अपडेट्स मिलते रहें, जिन्हें यूज करके आप अपनी नेचुरल ब्यूटी को बनाए रख सकते हैं। आइए अब जानते हैं आइस क्यूब के बेनिफिट्स। यदि आपने बहुत ज़्यादा खाना खा लिया है और खाना पच नहीं रहा है तो थोड़ा सा बर्फ़ का टुकड़ा खा लें, इससे आपका खाना शीघ्र पच जाएगा। यदि आपको कोई भी दवा कड़वी लगती है तो दवाई खाने से पहले मुंह में बर्फ़ का टुकड़ा रख लें, दवाई कड़वी नहीं लगेगी। यदि आपके पास मेकअप का समय नहीं है, आपकी स्किन ढीली पड़ती जा रही है, तो एक बर्फ़ का छोटा सा टुकड़ा लेकर उसे किसी कपड़े में लपेट कर चेहरे पर लगाइए। इससे आपके चेहरे की त्वचा टाइट होगी और यह टुकड़ा आपकी त्वचा में ऐसा निखार ला देगा जो कहीं नहीं मिलेगा। यदि आपको शरीर में कहीं भी चोट लग गई है और खून निकल रहा है तो उस जगह बर्फ़ को मलने से खून बहना बंद हो जाता है। कांटा चुभने पर बर्फ़ लगाकर उस हिस्से को सुन्न कर लें। कांटा या फांस आसानी से निकल जाएगा और दर्द भी नहीं होगा। सिर में दर्द होने पर बर्फ़ के टुकड़े को किसी प्लास्टिक या पोलोथीन में लपेटकर सिर पर रखने से सिर दर्द ठीक हो जाता है। उल्टी आने पर बर्फ़ का टुकड़ा धीरे धीरे चूसने से उल्टी आना बंद हो जाती है। पैरों की एड़ियों में बहुत ज़्यादा दर्द होने पर बर्फ़ का टुकड़ा मलने से दर्द में आराम मिलता है। यदि ज़्यादा देर मोबाइल पर या कंप्यूटर चलाने के बाद आपकी आंखें दर्द कर रही हैं तो बर्फ़ के टुकड़े को अपनी आंखों पर रखिए, जल्दी राहत मिलेगी। यदि आईब्रो बनवाते समय दर्द होता है तो एक बर्फ़ का टुकड़ा आईब्रो के चारों ओर रब करें, इससे यह हिस्सा थोड़ी देर के लिए सुन्न हो जाएगा और आपको दर्द भी नहीं होगा। गले में खराश होने पर बर्फ़ का टुकड़ा गले के बाहर धीरे धीरे रब करने से खराश ठीक हो जाती है। जल जाने के तुरंत बाद बर्फ़ का टुकड़ा जले हुए स्थान पर लगाने से छाले और जलन शांत होती है और निशान भी गहरा नहीं पड़ता। इंजेक्शन लगाने पर या पैर में मोच आने पर बर्फ़ रब करने से दर्द, सूजन व खुजली कम होती है। नाक से खून आने पर बर्फ़ के टुकड़े को कपड़े में लपेटकर नाक के ऊपर चारों ओर रखें, थोड़ी देर में खून निकलना बंद हो जाएगा। अंदरूनी गुम चोट लगने पर बर्फ़ लगाने से खून नहीं जमता, वे दर्द भी कम होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे आइस क्यूब के कुछ कमाल के काम आने वाले फ़ायदे। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक व शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.